गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं हूं विशाल और मैं आपका स्वागत करता हूं Swami Vivekanand Degree College Narayanpur Pritampur Hirapur Ambedkar Nagar की ऑनलाइन क्लासेस में। हम लोग पढ़ रहे हैं सेकेंड सेमेस्टर की मैथमेटिक्स और आज हम लोग देखने वाले हैं रेखीय समीकरण, एक समीकरण का हल और उनको हम लोग क्या करेंगे, देखेंगे किस प्रकार से हल किया जा सकता है, त्रुटि क्या आती है, ठीक है ना, और उससे रिलेटेड कुछ एग्जाम्पल और देखेंगे हम लोग। तो यूनिट नंबर सात हम लोग आज पढ़ने जा रहे हैं, उसका लेक्चर नंबर एक है। इसके पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। और अगर आपने इसके पहले छः यूनिट को नहीं पढ़ा हुआ है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके वो छः यूनिट को कवर कर सकते हैं। तो आइए देर ना करते हुए हम लोग अपने लेक्चर पे चलते हैं। तो रेखीय समीकरण होता क्या है? कुछ हमारे पास चर संख्याएँ होती है, कुछ अचर संख्याएँ होती हैं, ठीक है ना। अगर हमारे पास एक चर होगा तो रेखीय समीकरण बनेगा, दो चर होगा तभी क्या होगा, वो रेखीय समीकरण बनेगा। सवाल ये है कि अगर उसकी घात एक रहेगी तभी, अदरवाइज वो क्या होगा, रेखीय समीकरण ना बन के वो क्या बन जाएगा, दो घात का समीकरण बनेगा। दो घात के समीकरण हम लोगों ने पिछले लेक्चर में पढ़ा हुआ है, अगर आपने उस लेक्चर को नहीं पढ़ा हुआ है तो जाके आप देख सकते हैं कि दो घात का समीकरण क्या होता है, तीन घात का समीकरण क्या होता है, बहुपद क्या होता है, ठीक है ना। तो आज हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं रेखीय समीकरण। तो यहाँ पर देखिए एक छोटी सी डिफिनीशन के तौर पे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, हम जानते हैं कि यदि कोई भी हमारे पास समीकरण होगा, ठीक है ना, तो उसमें क्या अगर गिनती लिखी हुई होगी तो लेफ्ट हैंड साइड का जो मान होगा वो राइट हैंड साइड के मान के बराबर होना चाहिए, ठीक है ना। अगर ऐसा होता है तो हमारा क्या होगा, वो रैखिक समीकरण कहलाएगा। समानता हम लोग कह सकते हैं कोई भी आ, हमारे यहाँ पे समीकरण में कोई चर है नहीं, है ना, अगर चर नहीं है तो हम लोग उसको समीकरण नहीं बोलेंगे, ऐसा तो होता नहीं है जी, नहीं बिल्कुल नहीं। अगर यहाँ पे कोई एक्स वाई जेड के रूप में कुछ भी नहीं यहाँ पे लिखा हुआ है तो भी ये समीकरण हो सकता है, ठीक है ना। अगर हम लोग देखें तो एक या एक से अधिक भी जहाँ पर वेरिएबल होते हैं, चर संख्याएं होती हैं, वहाँ पे क्या बन जाता है हमारे पास, समीकरण बन जाता है, ठीक है ना। इस कथन को ही हम लोग क्या बोलते हैं, देखिए इस कथन को हम लोग क्या बोलते हैं, समीकरण ही बोलते हैं, है ना। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है वाई प्लस का टेन इज इक्वल टू लिखा हुआ है थ्री। अब यहाँ पर क्या ये भी समीकरण है, फोर एक्स प्लस का फाइव, ये वाला देखिए मान, ये भी हमारा क्या है, समीकरण दिया गया है। यहाँ पे a by four is equal to five, यहाँ पे सेवन एक्स प्लस का six y is equal to fifteen. तो यहाँ पर कुछ भी मान हम लोग लिख दें और बराबर के किसी के भी लिख दें, जैसे यहाँ पे लिख दिया हमने x plus y is equal to लिख दिया हमने यहाँ पे फाइव, ठीक है। तो ये भी क्या हमारा एक रैखिक समीकरण है। रैखिक समीकरण क्यों है, यहाँ पे एक्स की घात कितनी है, एक है, वाई की घात भी कितनी है, एक है, इसलिए क्या होगा, रैखिक समीकरण होगा, ठीक। अच्छा, अब देखिए उसके लिए कुछ पॉइंट भी होते हैं, जो रैखिक समीकरण होते हैं उनके लिए कुछ पॉइंट भी हमने यहाँ पे देखो इंडिकेट कर दिया है। पहला पॉइंट क्या है, समीकरण में बराबर के चिन्ह के दो पक्ष होते हैं। एक होता है हमारे पास बराबर में लेफ्ट हैंड साइड होता है यहाँ पे, यानी कि बायां पक्ष, ये हमारा क्या होता है, राइट हैंड साइड होता है, यानी कि दायां पक्ष होता है, ठीक है ना।
अगर बराबर जो हमारे पास है, जो राइट हैंड साइड में जो मान लिखा हुआ होगा, अगर उसको हम लोग लेफ्ट हैंड साइड में लेके आएंगे तो इसका जो मान अगर धनात्मक होगा तो ऋणात्मक बन जाएगा, ऋणात्मक होगा तो धनात्मक बन जाएगा। ठीक, और जो राइट हैंड साइड में मान लिखा होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, दाएं पक्ष के मान भी कहते हैं, ठीक है ना। तीसरा पॉइंट और जो लास्ट वाला पॉइंट हमारा है वो क्या है, अगर हमारे पास कोई दो या दो से अधिक चर संख्याएं होंगी तो जो लेफ्ट हैंड साइड में जो मान होगा, ठीक है ना, और जो राइट हैंड साइड में मान होगा उसको हम लोग क्या करेंगे, चर वाले को एक साथ लिख लेंगे, ठीक है ना। अगर चर वाले को हम लोग पहले लिख लेंगे यहाँ पे और अचर वाले को क्या कर सकते हैं हम लोग, राइट हैंड साइड में लिख सकते हैं, तभी वो हमारा क्या कहलाएगा, समीकरण कहलाएगा। यहाँ पर देखिए तीसरा वाला पॉइंट इन्होंने क्या लिखा हुआ है, रेखीय समीकरण में यक्स वाई चर हैं, यदि किसी समीकरण में एक या एक से अधिक चर हो तो उसकी घात एक या एक से अधिक होगी। जाहिर सी बात है अधिक चर होंगे तो क्या हो सकता है, उसकी घातें अधिक भी हो सकती हैं। ठीक, कुछ एग्जाम्पल यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ है तो आप इन एग्जाम्पल को देख सकते हैं। ठीक, अच्छा यहाँ पे देखिए हमने एक एग्जाम्पल लिखा हुआ है, एक समीकरण का हल प्रयास एवं त्रुटि विधि, यानी कि एक समीकरण हमने यहाँ पे लिखा हुआ है। अब उसको चेक करना है हम लोगों को, यहाँ पर हम लोग कौन सा मान रखें जो इसको सेटिस्फाई कर जाए। तो पहले हम लोगों ने पढ़ा हुआ था पक्षांतर विधि, लेकिन पक्षांतर विधि अभी हम लोग को तो नहीं पता है। तो पक्षांतर विधि अगर हमें नहीं पता है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, सबसे पहले यक्स के यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, मान रख के चेक करेंगे वो कौन सा मान होगा जो इस इक्वेशन को, इस समीकरण को, इस रैखिक समीकरण को संतुष्ट कर रहा होगा। तो हमने सबसे पहला काम क्या किया, यहाँ पे यक्स का मान रखा। यक्स का मान क्या रखेंगे, एक दो तीन चार, ये मान हम लोग वहाँ तक रखेंगे जहाँ तक ये संतुष्ट ना हो जाए, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हमने क्या रखा हुआ है, यहाँ पे यक्स का मान रखा एक, एक रखा हम लोगों ने तो कितना मिला हमें, तेरह बटे दो मिल गया, जो कि राइट हैंड साइड में कितना लिखा हुआ था, ग्यारह लिखा हुआ था। तो दोनों बराबर है, नहीं बराबर, यानी कि ये क्या होगा, गलत हो जाएगा, एक्स का मान गलत आ गया। दो रखेंगे तो कितना आएगा, सात आएगा, सात क्या ग्यारह बराबर नहीं, यानी कि ये भी गलत आ गया है। तीन रखा हमने एक्स यहाँ पे, यहाँ पे है ना, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे पंद्रह बटे दो आएगा, क्या इसके बराबर है, नहीं बराबर है, ठीक। फिर चार रखा, आठ आ गया, इसके बराबर है, नहीं बराबर है। फिर पाँच रखा हम लोगों ने यहाँ पे, अभी भी चेक किया तो कितना सत्रह बटे दो आया, यहाँ पे ग्यारह लिखा हुआ बराबर नहीं है। छः रखा तो यहाँ पे नौ आया, अभी भी ये बराबर नहीं है। फिर सात रखा तो यहाँ पे कितना आया हमारा, उन्नीस बटे दो आ गया, ये इसके बराबर नहीं है। फिर हमने यहाँ पे क्या लिखा, आठ रखा हुआ है, तो आठ रखेंगे हम लोग यहाँ पे तो कितना आ गया, दस आ गया, दस क्या ग्यारह बराबर नहीं बराबर है। तो हम लोगों ने नौ रखा तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, इक्कीस बटे दो हो जाएगा, अभी भी क्या इसके बराबर है, नहीं बराबर है। फिर हमने यहाँ पे क्या रखा, दस रखा तो दस पे क्या ग्यारह और ग्यारह मिल गया, यानी कि एक्स का मान कितना आना चाहिए था, बोलो, दस आना चाहिए था, तब ये मान आपस में बराबर हो गए। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है जब x बराबर दस तब बायां पक्ष और दायां पक्ष आपस में क्या होगा, बराबर होगा। तो अब हम लोग को क्या करना है, एक विधि तो आपकी ये थी जो कि क्या है, बहुत ही लंबी विधि है, ठीक है ना। तो इससे अगर आप क्वेश्चन को हल करेंगे तो एक क्वेश्चन को लगाने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, तो आप इस विधि का प्रयोग कभी भी मत करिएगा, ठीक। तो अब हम लोग देखने वाले हैं क्या, प्रतिस्थापन विधि। प्रतिस्थापन में क्या होता है, हम लोग को सत्यापित करना पड़ता है कि जो लेफ्ट हैंड साइड में यानी कि बाएँ पक्ष में जो मान लिखा हुआ है वो दाएँ पक्ष के मान के बराबर है या नहीं। अगर बराबर होगा तो हम कहेंगे ये मान इसको संतुष्ट कर रहा होगा, अदरवाइज क्या होगा, संतुष्ट नहीं कर रहा होगा तो क्या लेफ्ट हैंड साइड का मान राइट हैंड साइड के मान के बराबर नहीं आएगा, ठीक है ना। तो सबसे पहला एग्जाम्पल यहाँ पे क्या लिखा हुआ है हमने, y is equal to लिया है यहाँ पे कितना, थ्री, समीकरण फाइव वाई माइनस का सेवन is equal to eight का हल है। क्या हल होगा, अब y का मान हम लोग उठा के कहाँ पे रखेंगे, यहाँ पे समीकरण में रख देंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए पाँच या पंद्रह, पंद्रह में से सात किया कितना हो जाएगा आठ, यानी कि बायां पक्ष जो हमारा था वो भी आठ आ चुका है और दायां पक्ष में क्या लिखा था पहले से ही आठ लिखा हुआ था, यानी कि दोनों मान आपस में क्या बराबर हैं, यानी कि y बराबर तीन समीकरण का हल है। अगर बराबर नहीं आता तो समीकरण का हल नहीं आता। अब ये दोनों क्वेश्चन यहाँ पे देखो लिखे हुए हैं, y बराबर छः पे और y बराबर चार पे। तब y बराबर सबसे पहले हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे छः पे देखेंगे, ठीक है ना। तो y बराबर जब हम लोगों ने यहाँ पे लिया है कितना छः लिया हुआ है, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा देखिए छः रखा हम लोगों ने, छः बटे दो धन कितना हो जाएगा पाँच, तो एक दो, दो तीन छः हो जाएगा, और यहाँ पे पाँच तीन कितना हो जाएगा आठ हो जाएगा, जबकि दोनों साइड बराबर हो गए। जब दोनों साइड बराबर हो जाएंगे हमारे तो क्या हो जाएगा ये, ये भी मान हमारा क्या करेगा, इस समीकरण को संतुष्ट कर रहा होगा, ये इसका हल रहा होगा, ठीक। अगला प्रश्न यहाँ पे लिया हुआ है टू एक्स माइनस का six is equal to three लिया हुआ है। अब किसके लिए, एक्स बराबर यहाँ पे कितना था हमारे पास चार के लिए, है ना। एक्स बराबर चार पे हमें क्या करना है, चेक करना है। तो एक्स बराबर चार पे देखेंगे तो कितना हो जाएगा चार दूना आठ में से छः जाएगा कितना आ जाएगा दो। क्या दो हमारे तीन के बराबर है, नहीं बराबर है। अगर बराबर नहीं है तो एक्स बराबर चार हमारा क्या होगा, इसका हल नहीं होगा, ठीक। तो आज के लेक्चर में हम लोगों ने जो भी सीखा हुआ है, एक क्या था, आ, विस्थापन विधि थी, प्रतिस्थापन कह सकते थे हम लोग, और दूसरा क्या था आपका सब्स्टिट्यूशन, यानी कि मान रख के हम लोग को चेक करना था। तो सब्स्टिट्यूशन जो हमारा था वो बहुत लेंदी था और प्रतिस्थापन हमारा क्या था, बहुत ही छोटा प्रोसेस है। तो आज के लेक्चर में इतना ही। आप हमारे साथ बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल पे, तब तक के लिए thank you so much.